15 नवंबर के बाद चार राशियों की किस्मत बदलने वाली है। इसकी वज़ा शनी ग्रहे का राशी परिवर्टन और उसकी चाल में बदलाव है। ये जोतिश में बड़ा माना जाता है। तरसल शनी मारगी का हर राशियों पर असर पड़ता है। इसी कड़ी में लोकलिटी नए देवगर के प्रसिद जोतिशाचारे पंडित नंद किशोर मुदगल से खाज पाचीव की। उन्होंने बताया कि शनी 15 नवंबर के बाद मारगी हो जाएंगे और इस बदलाव से कुछ राशियों की किस्मत में सुधार होने वाला है। ये चार राशिया कौन सी है इस वीडियो में हम इसी पर चर्चा करने वाले हैं। तो इसमें शार राशी वालों की किस्मत जो है वह जगने वाली है। शार राशी वाले मालो माल होने वाले हैं। उन्हों पर सनिदेव की विसेश्थ रपा होने जा रही है। जातकों को धन लाब का योग बन रहा है। नई व्यपार की शुरुवात से आर्थिक लाब की संभावना है। बिगडे कार्य पूरे हो सकते हैं। और कोट कचहरी के मामलों में फैसला मिथुन राश्री के जातकों के पक्ष में आ सकता है। सिंग राश्री के जातकों के करियर और कारुबार में व्रिद्धी हो सकती है। आर्थिक उन्यती की संभावनाएं हैं। नौकरी में मन चाहा ट्रांसफर या प्रमोशनल सकता है। शात्रों को पढ़ाई में सफलता मिलने की संभावना है। विवाहिक जीवन में भी सुखद अनुभव हो सकते हैं। और यात्रा पर जाना लाबकारी साबित हो सकता है। शनी का मारगी होना तुला राश्य के जातकों के लिए भी शुब रहेगा। उन्हें कार्यों में सफलता मिलेगी और भाग्ये साथ देगा। खर्च कम होने और आए बढ़ने से आर्थिक स्तिती में सुधार रहेगा। गाड़ी, जमी या घर खरीदने का सैयोग भी बन सकता है। संतान पक्षु से शुब समचार मिल सकती है। धनू राशी के जातकों को शेयर बाजार में निवेश से लाब हो सकता है। काम के सिलसिले में ट्रावल करना पड़ सकता है। नौकरी में सालरी बढ़ सकती है और साथ ही प्रमोशन की भी संभावना है। रोजगार की तलाश करने वालों को नए अफसर मिल सकते हैं और वेवाहिक जीवन में भी सकरात्मक बदलाव आ सकते हैं। इन राशियों के जातकों के लिए ये समय शुब रहने की संभावना है। हाला की आपकी कुंडली और बाकी ग्रहों की स्तिती के अनुसार परिणाम अलग भी हो सकते हैं। आपको ये जवानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही वीडियो के लिए देखते रहें।